है कि तो है यह वह यह परेंट्स हाव यूफोली ओफ आल पाइन और आपकी तयारी बड़ी स्विंग में चल रही होगी अब है न विकोस अब यह जो पॉश्चिन से निमोस्ट एक्सपेक्टिड कॉश्टन मान सकते वा कि इस तरह के कॉश्चन आने वाले समय में आपको जैसे जैसे अप्टीड की वेटेज बढ़ रही है तो ऐसे टॉपिक्स जो सुर्ण कम अटेंप्ट करना पसंद करते हैं जैसे प्रॉबिलिटी होगा आपका पर्मूटेशन कॉंबिनेशन नंबर सिस्टम इस तरह के चप्टर को अच्छे से करिए और यह जो मैं करवा रह सकता है कि ऐसे कोशन आगे भी आ सकते हैं ठीक है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक के यह शेर के चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत बुलिए और करियें को अच्छे से अपने अच्छे से अपने अच्छे स्कोर करके में की त्यारी कर रहा हूगा और अगर आपने सी नहीं कर पागया आप आपका सफर वहीं खत्म हो जाएगा सो क्यों एक दो नंबर के लिए इतने टैंशन ने नहीं क्यों ना जुड़ा जाए अभी मन्यों आई इसके साथ कैसे जूड़ेंगे मैं बता देता हूं आपको देखिए ऑल्रेडी एक अरली बैच स्टार्ट हो चुका है कि जिसकी टाइमिंग है तीन से लेके साड़े चार और इस बैच का सबसे मज़ेदार क्या बात है कि यह ऑनलाइन था ओफ्लाइन दोनों बोर्ड में अभी लेवल हैं आप चाहें तो क्लासिस भी लगा सकते हैं कि यह आप ऑनलाइन कोर्स भी पर्चेस कर सकते हैं और इसकी आपको रिकॉर्डेट क्लासिस भी मिलेंगे कि बाइचांस आप कॉलिज गॉइंग सुडेंट है या किसी वजह से आप नहीं लगा पार रहे हैं तो आपको जो क्लासिस वीडियो लिंक भी प्रवाइड होगा जो आपका टिल एक्जाम तक चलेगा ठीक है फोर ड क्लास में हर क्लास में हमारे दोट होगा आप 90 लेक्चरे जो मिल रहे हैं आपको यह वाले 90 लेक्ट्स तुमें इस किस और कि法 क्लास में हर क्लास में'RE आपको हिए पीडिएफ भी जू खीन से लेक्ट्ट уж एया जाता है शीबalthon पढ़ाएक प्हीशish शीट बढ़िग बढ ताकि आपको एक्स्टा कोई बुक किया कोई मिटीरियल की जुरूरत ना पड़े ठीक है प्लस आपके पास से रिसोर्स अप्लोड़ीड होते हैं कि जो भी ठ्रेटिकल पार्ट होगा चैप्टर का वह से रिसोर्स चार्ट में पूरा मिल जाएगा तो यह ऐसा ही हर लेक्चर म इसमें पंदरा लेक्चर से आपको मिल रहें प्रिविस एक्षिंट कि मिल रहें 30 जो बहुत जुरूरत होती एक्जाम जाहिए साता है उसके लिए क्लिए सो दिस इस दा बेसिक डिटल ओप और इस कोर्स से आप कुछ भी जानना चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ करते हैं आज के चप्टर की तरफ जोगी है हमारा कौन साथा प्रॉबबिल्टी लेक्चर वन तो लेट उस बिगिन वीद दको शनबर वन तो देस्क्लास कोशन इस एक एंडिड इस रिक्वाइड तो अंसर शिक्स आउट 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 इन तो ग्रूप इस कंटेन ऑड्र कोशनी संब्सक्राइब तैन-नेचिन एंट्टो इंटो सेवें तो इंटो इक्स क्टर इस पॉक्तस करें डूं लना तो किद्ट्रीट तो 110 होगह टोटaatल नम्र केसिए कोणernick कि बाब चार कोशने निद्ट कर रहे हैं यह चार से ज्यादा कर रहे हैं कि यह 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 जदा हो यह बांच यहTH कम है टो टो अपित दो क्या मैं वो किसी कि निकाल लूंग फांच या पांके से जाद हैं पांस से जाद होई नहीं सकते हैं तो क्या होएगा देखो अगर पहले उससे उठाए आपने अब एक बात देखने वाली है आपके बास दो अलग अलग आपके पास पांच पांच किया तो क्या अगली बार आप दूसरे पांच कर सकते हैं बिलकुल कर सकते हैं तो इसलिए यहां पर क्या आगया है तो त्व टामस कि 5C5-5C1 ऐसा प्रफाइब दो बराबर है तो बराबर आएगा तो टू इन्टू यह वह गाए वन और यह कितना आएगा मेरे पास तो पांच गून दो कितना हो गए दस तो यह इसमें से सिरफ दस कर दो अंसर कितना है आपका आपका ऑप्शन नुमर भी दोस्तों क्लियर तो यह बहुत असान कोश्चन था जो अभी हमने किया है क्लियर चले विटा नेक्स कोश्चन इस प्रोम पैक और 52 कार्ड वन कार्ड चूज़न ए रेंडम वट इस तरह प्रवालिटी ओव दाइमंड और कूइन देखो सिद्धी बात है डैमंड कितने होते सिर्फ इतनी सी स्टेट्मेंट दियो इतना ही मुझे अंसर करना बस तो यह कितना के देखो सतरा पटे बावन इस से जाधा इस कोशन में लिखना ना इस कोशन के साथ बेमाननी होगी क्लियर कि कॉमन पार्ट है कितने आपके बस दैमेट है कितने क्यूंड कितना कॉमन है देट सिट चलिए आप बैक कंटेंस फाइव वाइट और फोर रेड बॉल्स देखो फाइव बाइट है प्लस फोरेड वाल्स क्लियर टू बॉल्स पिक्ट एट रेंडम वाट इसना प्रवाविल्टी देट बोथ डिफ्रेंट कर कैसे करेंगे भाई कैसे करेंगे सोचो सोचो अलब एक वह एनर्जी प्यादा करों देखो सिर्दी सी बाता सबसे बहले डिवाइड़े वाइड ट कि टोटल मेरे पास कितनी बहुत है यानि नो में से दो मैंने पिक करने इतनी सी बात है पहले समझो अच्छा अगर मैं वाइट भी करता हूं फाइव सीवन इंटो फोर सीवन डिवाइड इवाइड बाइड बस इसको अगर आपने स्वाल्व कर लिए आपका अंसर आगया दस्वें दरोल प्लीजव दिस दस कि मार रखेड आपके स्वाल कि जेए फटन मुझे का देखना स्वाल कि जैसको तो यह जो कितना आगे 5 खैक्टोरियल बंग 5-1 खैक्टोरियल दो 1 खैक्टोरियल इंटो 4 खैक्टोरी एंटो-5-3,4-3-4-4-1 थैक्टोरियल इंटो 1 into 2 factorial तो बिटा ये कितना आ गया 5 into 4 factorial upon 4 factorial into 4 factorial upon 3 factorial divided by 9 8 into 7 factorial upon 7 factorial into 2 into 1 तो बिटा ये आई खो लिखो 3 factorial cancel out साथ से साथ 4 तो ये कितना हो गया 5 into 2 4 divided by 9 into 4 5 by 9 answer में बिल्कुल जी तो 5 by 9 is the correct answer of this question बताओ छोटे-छोटे से कोशन होते हैं छोटे-छोटे से बिल्कुल पॉइंट जैसे बट इनको करने का जरसा त्रिकान आचे इतनी सी बात होते और कुछ नहीं अगला कोशन बदा सोच समझके करने वाला उस पर लगाएंगे समय तो यह पसंद आए तो लाइक कर कि यह आप लोगों की डिमांड भी लेक्शर साते हैं ठीक है इफ टू डाइस अर थ्रोन टुकेदर वट इस रप्रोवेलिटी ओव गेटिंग एन इवन नंबर ऑन दाई वन डाई एंड और अधर देखो सिद्धी सी बात है भाई यह मेरी डाइवन है और यह मेरी डाइट हुआ है ठीक है अब धान से बात को समझें वो क्या कह रहा है एक पर एवन एक पर और एक पर एवन एक पर और कैसे बनेंगे किसे सोचिए अब एक गेम खेलते हैं चलो मैं आपको बनाके दिखांगा आपने देखना देखो सब्सक्राइब पहले मैं ने डाइवन को चूँचा है जहां पर एवन अच्छी ठीक है यानि एवन के सथा और के साथ और के साथ यहां से कितने नुमर नेंगे मेरे तीन बनेंगे उसके बाग पिर मैंने चूज किया फॉर फॉर के साथ ओड और नौड कि यहां से भी तीन अपर किसी आगे कि suppose करो supposed करो दिमाग में सोचो ठीक है हो गया नेक्स्ट है मेरे पास छे के साथ एक आ सकते हैं तीन आ सकते और पांच आ सकते हैं यहां से पिर कितने नुमबर ऑफ के सिस्टि तो यह अगर मैंने दाई वन को लिया तो no number of cases आगे मेरे पास yes isn't it yes अच्छा क्या यहीं चीज डाइटू के साथ भी होगी यहां से अगर मैं डाइटू को पहले लेता हूं तीन तीन और तीन तो टोटल नंबर अब किसी कितने होगे जो पॉसिबली पॉसिटीव अठा रहा टोटल कितना हो तो चत्तिस एक बटा दो इससे असान तरीके से मैं इस question को आपको कैसे समझाओं समझाओं सब्सक्राइब लाइक शेर और कमेंट डाइट वीडियो मजा आ रहा आपको मुझे पता है तो इसकी चाहिए बात की भाईया लाइक कर दिए शेर कर दिए कमेंट की समझाओं तो यह बड़ अच्छा और मौन दा सेट 567 वट इस रहा प्रवालिटी तैक देट एक्स वाई विल बिया एवन इत्स एक्स वाई और एक्स इंटुवाई इस इन तो यह इंट छिए इस अग्या चाहिए मैं आपको कि एक्स वाई क्या हो सकता कि देखो पहले केसी डागो 15 16 17 ठीक है उसके बद़ 25 2 6 2 7 3 5 3 6 and 3 7 फिर क्या आई जागा है में 4 5 4 6 and 4 7 ठीक है 4 6 यह तो मैं तो टुटर हमरों कैसे एक दो तीन चार पांक छे साथ नौदस ग्यारा और बारा देखो टुटर मोरों कैसे बारा लिखने की जरूरती निए पहलता हो मैं अब नेक्स मुझे क्या बोला जा रहा है कि यह एकस वाई-ई-वन मतलब एकस वाई-वन कैसे हो सकते सोच से देखो जड़ा है दो तरिक हो सकते हैं यह तो सम यह मल्टिप्लाइब बट कोशन में सम नहीं बोला एक्स मल्टिप्लाइब आई देखो कौन कौन से मेरे पास एक दो तीन चार पांच छे साथ और एकाट यानि कितना एट आउट ओफ ट्वैल्व यानि कितना आ गया दो बटना तीन आप्शन नंबर बीस दा राइट है तो ऐसे कोशन पेपर में बनेंगे भाई बनेंगे बिल्कुल बनेंगे आएंगे याएंगे क्लियर सो इन को सबसे अच्छा तरीक्या करने के शौट कर जो मनें बताएं प्लीज इन को नोट कीजिए और अच्छे से समझें चलिए चलिए नेक्स तिंग इस तैट अभी पीडिया माइक्रो कोर्स माइक्रो कोर्स माइक्रो का मतलब रूट लेवल पे जाके काम करना मतलब माइक्रो कोर्स इस पेश्लियं इंट्रिदूउस पर रंडॉस तो इंड गय." है। जो किसी पंटीडुलर टॉपिक के काम करना चाह रहे हैं वो माइक्रो क्रोंस के उपडा की जाती है कि मैं दिखाता हूं आपको क्य है कि इसका सैट्रम ही कि चलिए सबसे पहले जाएंगा अभी पीडिया पी चूज एक्साम कि सब्सक्राइब यहां से देख सकते हैं यह विडियो कॉर्सिस और यह आपका वट्साप गुरूप का लिंक जो प्लीज आप शेर कीजिए और इसको जोइन कीजिए फूर अपकमिंग वीडियो नेक्स य कैसा बोलेंगे ठीम वैसे ही आपके साथ उसी मेडम उसी मीडियम से स्वारी उसी माध्यम से आपके साथ जूड़ेगे ठीक है चलिए नेक्सिस मैथ जैसे मैं इसकी बात करूं है जैसे पूरा बंदल 3357 डोंट आपको नहीं लिए ना ठीक है जैसे नंबर सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है यार लास्ट यह बिना 25% पेपर आपका नंबर सिस्टम था 25 जान सकते हैं 20 के राउंड कोशन नंबर सिस्टम से था या नहीं तग्रिवन वन पूर्स आपका पचास नंबर सिस्टम था क्या है यहां पर आपको 324 रुए दस लेक्च्च्च्च्च्च इसका निए लेक्च्च्च्च इन नुए नोट्स है डिंटिक्रेंट्स मॉप्यशक्टेंस आपको प्रॉइड कि रहें सिंप्लिकेशन विश्स नहीं कितने रुपय चार धमाकिदर अंदे लेक्च्च्च्च्च्च है और सेरह और सेरह कितना रुपय गएगा और क्यां सब्सक्राइब करें आपके पास 125 रुपे का नो परसंट आता है प्रॉइल्टी और पर्मूटिशन चलते होते हैं नेक्स जैसे आवरेज हो गया आपका नंबर सीरीज हो गया लाइन चार्टों का रेशियो प्रपोर्शन टाइम और जैसे मैं सूरेशन 207 रुपे का तीन ले इसमें सारा कंप्लीट मिशन डेलिगेशन 122 रुपे का ठीक है आपका डी भी सारे सब कुछ है इसके अंदर और ऐसा ही नहीं कि सिरफ इसी का है देखो मैं आपको दिखा भी देता हूं आपके पास लॉजिकल रिजनिंग और इंग्लिश का भी ऐसा ही है ठीक है तो इसी त इसको करवाया यहां पर सिरफ और सिरफ आपकी सहुलियत के लिए कि आप इसको करेक कर पाए कि जो आपको लगता है आपका वी पॉर्शन आप उसके से काम कर पाए जैसे पूरी इंग्ली सिरफ और सिरफ 407 वर्वें की ठीक है और इसमें रिदिंग कॉंप्रेहेंशन तो और एक बात और यह जैसे 968 को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज जो आपको लिंक चाहिए झाल सकते इवटicial और यह जा सब्सक्रादा प्लीज जाया दे ख झाल सकते थल, ।स भी जा है ठाल साहिए और प्लीज में और झाल